मैं कुछ बोलूं? जनरल बख्शी जी की आवाज में मैं पूछ रहा हूं, खाना नहीं खाया? जनरल बख्शी जी की हुंकार सुनकर मुझे अपनी एक फिल्म बरसात का डायलॉग याद आ गया पुत्र, जिसमें, जिसमें राज बब्बर को कहता है बॉबी देओल का फादर, अरे साहब जी शेर गुर्राता नहीं है, शेर दहाड़ता है। और जब शेर दहाड़ता है ना तो बड़ों बड़ों की पतलून गीली होती देखी है हमने। ये हमारे जनरल बख्शी जी की हुंकार एक सिंह की हुंकार है। ये कायर को भी वीर बना दे, ये असैनिक को भी सैनिक बना दे, और नींद में सोते हुए इंसान को भी ऊपर खड़े होकर ए के फोर्टी सेवन लेकर खड़ा हो जाने पर उकसा दे। ये हमारे जनरल बख्शी जी की हुंकार थी। और मैं समझता हूं कि समय की मांग यही है। मैं यही बात बोलने जा रहा था और हमारे स्वामी जी ने मेरी बात पहले ही बोल दी। मैं यही बोलने जा रहा था कि Bhishama Pitamah ने भी यही कहा था कि, कि देश की सीमा माता के वस्त्र की भांति उज्जवल होती है पुत्र, उज्जवल होती है। उसकी सदैव रक्षा करना, उसकी सदैव रक्षा करना। अगर कोई देश का विभाजन करने की मांग करे तो कुरुक्षेत्र के मैदान पर आ जाओ पुत्र, लेकिन कभी भी देश का विभाजन मत स्वीकार करो। ये हमारे देश की परंपरा है, ये हमारे देश की संस्कृति है, ये हमारे देश का इतिहास है, जिसको आज की जनरेशन व्हाट्सएप के चक्कर में, चिट चैट के चक्कर में, और वो जो लगे रहते I love you, I don't like you, I hate you, I hate you, भूलते जा रहे हैं पुत्र, भूलते जा रहे हैं। आप लोग सभी जो एक समझते हैं कि आप लोग मॉडर्न हो गए हो, मॉडर्न कभी नहीं होती, संस्कृति कभी मॉडर्न नहीं होती। संस्कृति को जिस दिन मॉडर्न करोगे वो खत्म हो जाएगी पुत्र, वो खत्म हो जाएगी। एक बार मुझे याद है मेरे डिस्कशन में महेश भट्ट के भाई, अब मुकेश भट्ट का नाम सुना होगा आपने, एक डिस्कशन में मैंने कुछ बोला तो मुकेश भट्ट ने मुझे कहा, Mukesh ji you are living in 1955। मैं बोलना चाहता था, मुझे वहां पर बोलने का मौका नहीं मिला, लेकिन मैं बोलना चाहता हूं हर मंच से कि मिस्टर मुकेश भट्ट, अगर आप समझते हो कि 2018 में आप मॉडर्न हो गए हो, और अगर आप 2018 में 1955 को साथ में लेकर नहीं चलोगे तो पतन हो जाएगा आपका, पतन हो जाएगा आपका।
संस्कृति चलती है, चलती रहने दो। इतिहास इतिहास है, उसको स्वीकारो, उसको देखो, उसको पढ़ो, उसको समझो, उससे इंस्पिरेशन लो। मैं सच कह दूं तो मैं देश के कोने-कोने में गुजरा हूं पिछले सत्रह सालों से एक शक्तिमान बनकर, पिछले सत्ताईस सालों से शायद Bhishama Pitamah बनकर मैंने बड़े-बड़े फंक्शनों में अटेंड किया है, सैकड़ों स्कूलों में मैं इनॉग्रेशन पे गया हूं, मैं बड़े-बड़े नेताओं के मैंने कैंपेनिंग की है, चाहे वाजपेयी जी हो, चाहे वो नरेंद्र मोदी जी हो, चाहे सुषमा स्वराज हो, मैंने सबके साथ, आडवाणी जी हो, सबके साथ मैं गुजरा हूं, लेकिन कभी भी किसी के, किसी के मैं आओ में नहीं आया, किसी को मैंने देखा नहीं और किसी को मैंने नहीं समझा। लेकिन एक शख्स है जिसका नाम है धर्म बंधु स्वामी जी, जिसके लिए मैं, मैं कहूंगा कि एक ऐसा शख्स है जिससे मैं इंप्रेस हुआ हूं। ये शख्स इसलिए इंप्रेस करता है मुझे क्योंकि ये न किसी, किसी धर्म की बात करता है, न किसी राष्ट्र, किसी प-, किसी जाति, न किसी संप्रदाय की बात करता है, न कोई वोट मांगता है। वो सिर्फ हमारे देश के कर्णधारों को, देश के बच्चों को जवान बनाकर उन्हें, उनके कंधों को मजबूत करने के लिए उनसे कसरत करवाता है, योगा करवाता है। इसलिए मैं कहीं नहीं जाता। एक बार फंक्शन अटेंड करके शायद दूसरा फंक्शन मैंने बहुत कम अटेंड किया हो, unless I am been forced by some emotional thing. But ये हमारे धर्म बंधु स्वामी जी हैं, हर साल बोलते हैं आपको तो आना पड़ेगा। मैंने कहा इस बार मैं पतली गली पकड़ कर निकल जाने की कोशिश करूंगा। मैं एक बार फॉरेन टूर फिक्स हो गया था लेकिन कैंसिल हो गया फॉरेन टूर और मुझे आना पड़ा। पिछले ग्यारह सालों से शायद मैं हर शिविर में आ रहा हूं, क्योंकि ये शिविर है हमारे देश के निर्माण के लिए, ये शिविर है हमारे देश के कर्णधारों को मजबूत बनाने की, ये शिविर है जहां पर डॉक्टर, यहां पर जैसे जनरल बख्शी जी जैसे और जैसे बड़े-बड़े आर्मी के ऑफिसर्स सब यहां आते हैं और आपका हौसला अफजाई करते हैं, जिसके लिए बहुत ज़रूरी है, ये करना बहुत ज़रूरी है। मैं कई बार नरेंद्र मोदी जी की भी बात को काटता हूं कभी-कभी, शायद उन्हें सुने तो शायद उन्हें बुरा लगेगा। मोदी जी हमेशा कहते हैं, भाइयों और बहनों, हमारा देश, हमारा देश बीस पच्चीस साल के बाद सबसे युवा देश होगा, सबसे युवा देश होगा। मोदी जी कहते हैं, हम लोग तालियां मारते हैं, खुश होते हैं कि हम सबसे युवा देश होंगे। लेकिन मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, शक्तिमान की तरफ से पूछना चाहता हूं, Mukesh Khanna की तरफ से पूछना चाहता हूं, जो कोई नहीं पूछता। मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं कि जब वो युवा पच्चीस साल के बाद वहां पहुंचेगा, उसका वो कितना शक्तिशाली होगा, कितना शक्तिमान होगा, वो उसके कंधे कितने मजबूत होंगे, क्योंकि उसके कंधों पर हमारे देश का भविष्य टिकने वाला है। अगर उसके कंधे मजबूत नहीं हुए तो हमारा देश लड़खड़ा जाएगा। इसलिए आज के युवा को मार्गदर्शन की आवश्यकता है, क्योंकि जैसे कि मैंने पहले कहा, आज का युवा असलियत की जिंदगी से, रियलिटी की जिंदगी से निकलकर व्हाट्सएप और वर्चुअल मीडियम में घुस गया है। Shaktimaan बनकर मैंने बहुत बार मैसेजेस देता था, मैं हर एपिसोड में छोटी-छोटी मगर मोटी बातें होती थी, बॉडी is temple का मैसेज देता था। उस वक्त मुझे याद है कि मैंने आप लोगों को सबसे पहला मैसेज दिया था, sit tallest, stand tallest and walk tallest. जब भी बैठो सीधे बैठो, जब भी खड़े रहो सीधे खड़े रहो, जब भी चलो सीधे चलो, अपनी हाइट का फुल इस्तेमाल करो, कोई बीमारी आपको नहीं सताएगी। लेकिन आज अगर मुझसे कोई पूछे कि आज के बच्चों को क्या मैसेज देना चाहोगे, तो मैं यही कहूँगा कि पुत्र, इस, इस मोबाइल फोन की जिंदगी से बाहर निकलो, पुत्र बाहर निकलो। ये मोबाइल फोन हमारी इस सेंचुरी का सबसे बड़ा इन्वेंशन है। आप कहीं नहीं खो सकते, जंगल में नहीं खो सकते, आप शहर की गलियों में नहीं खो सकते। आपके पास मोबाइल है, आप मोबाइल से फोन करके बोलो मैं खंबा नंबर 23 के पास खड़ा हूं या मैं इस पेड़ के पास खड़ा हूं, वो आप कभी गोवेंगे। लेकिन परंतु, फिर वही परंतु, Bhishama Pitamah का किंतु परंतु, ये फोन जितना अच्छा है उतना ही बुरा है पुत्र। इस फोन के अंदर आज के बच्चे कैसे घुसे हैं, मैं आपको अगर उसका एग्जाम्पल देना चाहूं, आज का हर बच्चा, हर बच्ची फोन के थ्रू बात करते हैं। I love you, I don't like you, I hate you, now I don't meet you, come on meet you, come on. आपके गर्दन के 12 बजने वाले हैं क्योंकि आप ऐसे देख रहे हो, Shaktimaan की तरह सीधे नहीं बात करते आप। और आप इसके चक्कर में आई कांटेक्ट भूल जाओगे, आँखों से आँखें से दिलाकर मिलने की जो ताकत होती है वो आप लोग खो दोगे, क्योंकि आपको आदत नहीं पड़ी आँख से आँख मिलाकर बात करने की। आपको आदत पड़ गई है फोन के थ्रू, एसएमएस के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, चिट चैट के थ्रू, फेसबुक के थ्रू, इंस्टाग्राम के थ्रू, और पता नहीं कितनी ग्राम के थ्रू आप मैसेज भेजते हो। आप जब बड़े होगे, आप जब बड़े होगे, कहीं नौकरी मांगने जाओगे तो वहाँ का जीएम आपके सामने बैठा होगा, चेयरमैन आपके सामने बैठा होगा, बोलेगा okay boy, okay girl, tell me आपने क्या सीखा। आप जानते हैं वो बच्चा क्या बोलेगा? अ, सर वो, अ, सर वो मैं, वो सर वो, सर वो, वो, वो मैंने एमबीए किया है। वो आँख से आँख मिलाने की आदत छोड़ चुका होगा। मैदान में शकुनी के सारे भांजे खत्म हो गए हैं, लेकिन खत्म नहीं हुए हैं, बैठे हुए हैं, पावर को बंद ऑन बंद ऑन करने में बैठे हुए हैं। सो मैं कह रहा था कि वो बच्चा आँखों से आँखें मिलाने की उसकी आदत चली गई होगी। और मैं हमेशा से कहता आया हूँ कि सही मायने में जो आँख से आँख मिलाकर बात करता है, सही मायने में वही मर्द होता है।
अगर आप आँख से आँख मिलाकर बात नहीं कर सकते, कर नहीं पा रहे, तो या तो आपने कुछ गलत किया है, या तो आपने कुछ कॉन्फिडेंस की कमी है। इसलिए ये व्हाट्सअप चिट चैट से बाहर निकलिए, उसको उतना ही यूज कीजिए जितना यूज करना चाहिए, उससे ज़्यादा यूज मत कीजिए, क्योंकि लोग कहते हैं कि social media, social media, social media. आपने मेरी एक सीरियल देखी होगी शायद जिसका नाम था प्यार का दर्द है। उसमें मेरा नाती मुझसे बोलता है, नानू नानू see I have got thousand friends with me. मुझे कंप्यूटर दिखाता है ऐसा करके, मेरे पास थाउजेंड फ्रेंड्स हैं। और नानू कहता है कि उंगलियों के इशारों पर नाचने वाले दोस्त नहीं होते बेटा, दोस्त वो होते हैं जो दुख सुख में तुम्हारे सामने खड़े रहते हैं। इसलिए ये सब जो तुम थाउजेंड लाइक्स और ये सेल्फी, आज की लड़कियाँ बिंदी झुमका लगाकर ऐसे खींचती है, फिर ऐसे खींचती है, फिर ऐसे खींचती है और फोटो को भेजती है अपने लाइक के लिए, अंगूठा ऊपर के अंगूठा नीचे, अंगूठा ऊपर के अंगूठा नीचे। गलत है। आप खुद मिरर के सामने खड़े होकर देखो कि मैं कैसे लग रही हूं। You don't have to send selfies. और selfie is a is a dangerous medium. मैं किसी को सेल्फी नहीं देता, क्योंकि सेल्फी में कितने बच्चे गिर पड़ गए हैं, खींचते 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 पानी उसे बहा कर लेकर चला गया है। लेकिन आज हर बच्चा आता है, sir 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 selfie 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 selfie, मतलब चुप, सेल्फी नहीं मिलेगी आपको, सेल्फी लेनी है तो मोदी जी के पास जाओ। तो कुछ बातें हैं जो मैं कहना चाहूंगा। मैं इसीलिए आप सभी लोगों को जो यहां इकट्ठा हुए हैं, कितने लोग पहली बार आए हैं यहां पर? ऑलमोस्ट सभी पहली बार आ रहे हैं। मैं आप सभी बच्चों को, बच्चों को, बच्चों को, टीचरों को, भाइयों को, बहनों को, माताओं को, मंच पर बैठे हमारे देश के कर्णधारों और उनको सुदृढ़ बनाना, देश को योद्धा बनाने वाले सारे योद्धाओं को, योद्धानियों को मैं Mukesh Khanna की तरफ से यही कहूंगा, प्रणाम। परंतु, परंतु, फिर वही परंतु, ताज श्री गंगापुत्र Bhishama Pitamah की तरफ से कुछ कहना चाहूं तो आप सभी को यही कहूंगा कि आयुष्मान भव, अखंड सौभाग्यवती भव पुत्रियों। कितनी पुत्रियाँ बैठी हैं जो अखंड सौभाग्यवती का आशीर्वाद चाहती हैं। और मैं बच्चों को अगर Shaktimaan की तरफ से कुछ कहना चाहूं, जो हमेशा से कहता आया हूं, तो मैं यही कहूंगा, सारे बच्चे बैठे हैं, वो बच्चा वहां से सोच रहा है कि अभी तक उड़ के क्यों नहीं चला गया। मेरी एक साथ दो दो इमेज चलती हैं, एक साथ two different distinct identities I have to live every moment of my life. मेरे सामने एक माताजी मुझसे डबल उम्र की ऐसी खड़ी हो जाती, मैं बोलता हूं माताजी आप बुजुर्ग हैं, वैसे डबल उम्र की हो नहीं सकती क्योंकि मेरी उम्र ही 160 साल है, 160 इयर्स। वो माताजी मेरे सामने खड़ी होती है, मैं कहती हूँ माताजी आप बुजुर्ग हैं, आप आशीर्वाद दीजिए। बोले नहीं नहीं नहीं, तमे ते पितामह छो, हमारी बहू छे। मुझे बोलना पड़ता अखंड सौभाग्यवती भव। साथ में ये भी कहती है कि हम तो आपको पितामह के रूप में जानते हैं, ये बच्चा पागल है आपके लिए, शक्तिमान के लिए। और बच्चा ऐसा करके देखता है मेरे को, और बच्चा अक्सर मेरा स्कार्फ पकड़ के कहता है ए ए उड़ के दिखाओ ना। कोई बच्चा कहता है ए ए ए ए ए ए जादू करके दिखाओ ना। मैं बोलता चुप, कोई जादू नहीं होता, कोई उड़ना नहीं होता, सब कंप्यूटर में होता है, सब कंप्यूटर में होता है। Well, I have lived my life with two, I can add one more dialogue here. I have lived my life without wife, that is one issue, but I have lived my life with these two images. जो डिस्टिंक्ट इमेजेस, डिफरेंट इमेजेस हैं, हर मोमेंट ऑफ my life मुझे ये दोनों इमेज साथ लेके चलने पड़ते हैं। और मैं आज बैठा हूं आप लोगों के सामने, ये फिर से बता दूं, यहाँ जितने बड़े-बड़े वक्ताओं ने आपको बातें बताई हैं, मैं सिर्फ इतना ऐड करना चाहूँगा, ये वो शिविर है जहाँ पर आप लोग सिर्फ, जैसे स्वामी जी कहते हैं कि लिखा लिखिए, नोटबुक पे लिखिए। ये 7 दिन का शिविर, ये 10 दिन का शिविर सिर्फ 10 दिन का शिविर नहीं है, ये पूरे साल का शिविर होना चाहिए, क्योंकि आप जो कुछ भी यहाँ से सीख कर जाते हो उस पर अमल कीजिए। आपको सुबह उठकर अगर कराटे सिखाया जाता है, योगा सिखाया जाता है, पकड़ो उसको, घर में जाकर उसको एक्सरसाइज करो, क्योंकि जब तक आप एक्सरसाइज नहीं करोगे तब तक आप शक्तिमान नहीं बन सकते। मैं हमेशा से ये कहता हूं कि एक, एक, एक बबूल, एक पुराने जमाने में एक ऐड आती थी, सुबह बबूल की तो दिन तुम्हारा। ये टूथपेस्ट की ऐड थी, सुबह बबूल की तो दिन तुम्हारा। मैं आज उसको चेंज करके हमेशा बोलता हूं, सुबह कसरत की तो दिन तुम्हारा। Give 40 minutes, give one and half hours, give 2 hours, जितना आप दे सकते हो। सुबह उठो आप, ब्रह्म मुहूर्त में उठो आप, 4 बजे से लेकर 6 बजे का टाइम ब्रह्म मुहूर्त का टाइम होता है। और यहाँ पर स्वामी जी सिखाते हैं आपको सुबह सुबह 5:30 बजे उठाकर, जब तक सूरज नहीं उगता तब तक का मुहूर्त ब्रह्म मुहूर्त कहा जाता है। उसमें जो कुछ भी किया जाए वो आपके जिंदगी को फायदा देता है। उस टाइम पर आप एक्सरसाइज करो, पढ़ो, कुछ भी करो, सुबह उठ जाओ। अक्षय कुमार की मैं एक बात कहना चाहूंगा, one of the fittest man in the industry, मेरे साथ पहली फ़िल्म सौगंध की थी उसने। उसको मैं एक चीज़ के लिए एडमायर करता हूँ। Is a fittest person in the industry. उसने एक कभी स्टेटमेंट दिया किसी जगह पर कि आपकी आपकी इस तंदुरुस्ती का क्या राज है। बहुत अच्छी बात कही। बोला for the last thirty years I have not missed a single sunrise. Can you imagine? उसने कहा कि पिछले तीस सालों से मैंने एक भी सूर्योदय मिस नहीं किया है। बहुत बड़ी बात है। मैंने देखा उसको जब मैं जब मैं शूटिंग करता था बेंगलोर में, सुबह छह बजे ऊपर जाके एक्सरसाइज टेरेस पे कर रहा होता था। वो आदमी जो कह रहा है हमारे इंडस्ट्री पर एक बहुत बड़ा तमाचा है, क्योंकि हमारे इंडस्ट्री के लोग रात को दो बजे सोते हैं, ढाई बजे खाना खाते हैं। आजकल की जो यूथ है जो डिस्को में जाती है, रात को चार बजे घर लौटती है, दोपहर के बारह बजे उठती है। वो सन जो आपको जिंदगी देता है, जीवन देता है, विटामिन डी देता है, जिसकी वजह से सारे फूल पत्ते, आपके वजन, आपकी बॉडी, आपकी चमक, वो जो सन आपको फ्री देता है, उसको आप लोग देखते तक नहीं। ये सबसे बड़ा दुर्भाग्य है आप लोगों के लिए। इसे सुबह उठने की आदत करो। मैं साढ़े नौ से दस बजे सो जाता हूं। मैं सोता हूं जब लोगों का दिन शुरू होता है। मैं हर पार्टी को मना करता हूं। मैं आपको बता दूं, मैं इंडस्ट्री में पिछले 35 साल से शायद ज़्यादा मैं इंडस्ट्री में हूं। मैंने आज तक बियर नहीं चखी है, आज तक। आज तक मैंने सिगरेट नहीं पी है। ये लोगों के दिमाग में होता है कि एक्टर है तो सब कुछ करना चाहिए। एक्टर एक्टर है, स्टार स्टार है, पहले वो इंसान है, पहले वो मनुष्य है। वो शरीर उसके पास भी है और औरों के पास भी है। शरीर की कदर करो। शक्तिमान यही कहता था कि आप शरीर की कदर करो, शरीर मंदिर है, उसकी पूजा करो, आपके काम आएगा, किसी और के काम में नहीं आएगा। इसलिए मैं यही कहना चाहता हूं कि शरीर को पहचानो, उसकी पूजा करो। आप मंदिरों की पूजा करते हो, लेकिन शरीर की पूजा करो। और शरीर की पूजा करने का मतलब होता है कि आप शक्तिमान के बताए हुए रास्तों पे चलो। आप कुछ भी करो, ज़रूरी नहीं है कि कुंडलिनी जो आपकी शक्तिमान जब बैठता है तो आपको दिखता होगा पिछले सात चक्र, मूलाधार चक्र, स्वाधिष्ठान चक्र, मणिपूरक चक्र, अनाहत चक्र, विशुद्धि चक्र, आज्ञा चक्र और सहस्त्रार चक्र। जब आपकी कुंडलिनी मूलाधार चक्र से ऊर्ध्वगामी होते होते सहस्त्रार चक्र पर आती है तो आप पंडित गंगाधर विद्याधर मायाधर ओंकारनाथ शास्त्री से क्या बन जाते हैं? आप शक्तिमान बन जाते हैं। लेकिन जरूरी नहीं है आपको अपनी कुंडलिनी जागृत करने की। आपको कोई, उसने चौदह साल तक साधना की थी, आप अगर चौदह महीने भी रेगुलर होकर एक्सरसाइज करो पुत्र, तो आप अपने नेक्स्ट बैठे हुए दोस्त से ज्यादा शक्तिशाली बन जाओगे, ज्यादा शक्तिमान बन जाओगे। और that is the way to do and become Shaktimaan. और आज जैसे कि बख्शी साहब ने कहा है, आज देश में शक्तिमानों की आवश्यकता है।
कायरताओं की आवश्यकता नहीं है, वीरता की आवश्यकता है, वीर पुरुष की आवश्यकता है। भय नहीं होना चाहिए उसके अंदर, डर नहीं होना चाहिए। बहुत अच्छा उन्होंने पूछा, आपने जवाब दिया, क्योंकि आपने गब्बर सिंह को सुना था, जो डर गया सो मर गया। ये फिल्म का डायलॉग याद है उनको, आपकी बात याद नहीं है पर वो गब्बर सिंह का डायलॉग याद है। पर बहुत सही बात कह रहे हैं, जो डर गया सो मर गया। डरना, डर एक ऐसी चीज है जो आपके पूछे बगैर आपके शरीर में घुसती है, डर। लेकिन वही डर डर है जो आपकी मर्जी से ही बाहर निकलेगा। जब तक उसको आप लात मार के बाहर नहीं निकालोगे, डर कभी नहीं निकलेगा आपसे। सो डर आपकी परमिशन के बगैर आपके अंदर घुसता है, लेकिन डर आपकी परमिशन के साथ ही बाहर निकल सकता है। इसलिए परमिशन बनाइए, परमिशन छोड़िए, ऑर्डर दीजिए, get out of my body, get out of my system. डर से बाहर निकलिए, लेकिन डर नहीं होगा। सब चीज को फेस करो। जिंदगी एक एक पल संघर्ष का पल है। हर पल ऑफ your life is संघर्ष। You have to learn for for आपको उसके अंदर मोटिवेशन ढूंढना पड़ता है। कभी भी बेकार मत बैठो, छोटे मोटे काम करते रहो, क्योंकि खाली दिमाग शैतान का घर होता है, खाली दिमाग किल्विश का घर होता है। हमारे फादर, मुझे याद है, कहा करते थे, अगर आपके पास कुछ नहीं करने का है तो आप अपने कपड़े को फाड़ो और उसको सीते रहो, उसको फाड़ो और उसको सीते रहो, कुछ न कुछ करते रहो पुत्र, वरना आपको पता नहीं लगेगा कि किल्विश का अंधेरा कब आपके अंदर घुस जाता है। मैं आज और अगर छोटी सी बात ऐड करना चाहूं तो मैं बच्चों के साथ बड़ा हुआ हूं। ये सारे जितने भी ये ये जवान बैठे हैं यहाँ पर, मुझे मालूम है जितने भी सीआरपीएफ और जितने भी बड़े-बड़े जवान बैठे हैं, ये सब लोग शक्तिमान को देखकर बड़े हुए हैं मेरे साथ। मैं किसी भी फंक्शन में जाता हूँ, मैं श्रीनगर में गया था, मुझे याद है श्रीनगर में हर 300 यार्ड के बाद में एक सीआरपीएफ का जवान खड़ा रहता मशीन गन उठा के ऐसे। उनको पता लगा कि मैं आया हूं तो मेरे को एक, एक जवान ने मेरी गाड़ी के पास आके कहा, सर हम आपका शक्तिमान देखते थे। मैंने कहा हाँ मुझे मालूम है। सर हम स्कूल बंक करके देखते थे। <laughs> मैंने कहा हाँ मुझे मालूम है। ये सारे लोग शक्तिमान देखकर बड़े हुए हैं, ये सब बड़े हुए हैं और शक्तिमान के साथ मैं आप लोगों के साथ छोटा होता चला गया हूं। इसलिए मैं कहता हूं कि मेरी उम्र 160 साल है, लेकिन उम्र कुछ नहीं होती पुत्र, उम्र वो होती है जो दिखती है। उम्र is just numbers. इसीलिए मैं कहता हूं मैं 160 साल हूं, उम्र कुछ नहीं होती। आप अपनी जिंदगी ठीक रखोगे, अचन आचार विचार ठीक रखोगे, मेहनत करोगे, डिसिप्लिन करोगे, उम्र कभी नहीं दिखेगी आपके चेहरे पर। मैं इसीलिए बताना चाहता हूं कि शक्तिमान को मैं फिर से ला रहा हूं और शक्तिमान मुझे फिर से बनना पड़ रहा है। इसीलिए मैं ही शक्तिमान बनकर आपका, मैंने 8 केजी कम किए, मैं और कम करता जा रहा हूं। शक्तिमान एक बार फिर से मैं लाने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि जहां भी जाता हूं, जिस गांव या शहर में जाता हूं, बच्चा मुझसे मिलता है, बोलता है एक किल्विश कब मरेगा?
मैं बोलता मरेगा मरेगा। सो, बच्चों को कहूँगा एक्सरसाइज के साथ पढ़ो, लेकिन कभी भी स्ट्रेस लेकर मत पढ़ो। कभी भी ये मत समझो कि एसएससी में फर्स्ट आना है, सेकंड आना है। कभी भी स्ट्रेस के साथ मत पढ़ो। टीचरों को भी कहूँगा बच्चों को कभी भी स्ट्रेस के साथ करो। माताएं अगर यहाँ बैठी हैं तो उनसे यही कहूँगा कि आज की माँ में उसकी साड़ी मेरी साड़ी से ज़्यादा सफ़ेद क्यों का कॉम्प्लेक्स घुस गया है। सहेली का बेटा नंबर टू पर आया है, उसका बेटा आठ पर आया तो कान पकड़ के बोलती पढ़ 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 पढ़। बच्चा बोलता पढ़ता हूँ पढ़ता हूँ पढ़ता हूँ पढ़ता हूँ। मत करो आप। हर बच्चे की ग्रास्पिंग पावर अलग होती है। उन सभी बच्चों को भी मैं ये कहना चाहूँगा, कभी भी स्ट्रेस में मत पढ़ो। बड़ों को भी कहना चाहूँगा, कभी भी स्ट्रेस में मत पढ़ाओ कि एसएससी में फर्स्ट आना है। उनको मैराथन के लिए तैयार करो, हंड्रेड मीटर की रेस के लिए मत तैयार करो, क्योंकि एसएससी एचएससी में इतना वजन डालोगे थक जाएंगे वो। मैं उनको सिर्फ ज़िंदगी का एक अपना रहस्य बताकर अपनी बात ख़त्म करना चाहूँगा। मैं बताऊँगा Mukesh Khanna की ज़िंदगी का एक रहस्य कि मैं अपनी क्लास में सत्ताईसवां नंबर आया था। I was twenty seventh in my class, जिसमें पचास लोगों की क्लास थी और मैं सत्ताईसवां नंबर पर आया था। और मैंने अपने भाई को जो अमेरिका रह रहे थे, मैंने लिखा मैं सत्ताईसवां नंबर आया हूं। कोई शर्म नहीं थी, कोई झिझक नहीं थी। उसी गर्व से मैंने लिखा जैसे आज का बच्चा कहता है मैं फर्स्ट आया हूं, मैं सेकंड आया हूं। लेकिन आप लोगों को बता दूं, वही Mukesh Khanna आज जिंदगी के उस मुकाम पर पहुंचा हुआ है जहां बहुत से लोग पहुंचना चाहते हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं, मैंने पढ़ाई की है, मैं बीएससी एलएलबी हूं। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं, जिस मुकाम पर आज मैं हूं वो इसलिए नहीं कि मैं एसएससी में फर्स्ट आया हूं, इसलिए नहीं कि मैं बीएससी में फर्स्ट आया हूं, इसलिए नहीं कि मैं एलएलबी में फर्स्ट आया हूं, इसलिए कि मैंने जिंदगी का एग्जाम पास किया है। इसलिए मैं चाहूंगा बच्चों को भी साफ सामने से कहना चाहूंगा, माओ को भी कहना चाहूंगा, टीचरों को भी कहना चाहूंगा, उनको जिंदगी के एग्जाम्स के लिए तैयार कीजिए। मैंने अपना एक चैनल शुरू किया है, Mukesh Khanna का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल शुरू किया है, Mukesh Khanna ऑफिशियल यूट्यूब, जिसमें मैंने कहा है कि पूरी की पूरी शिक्षा प्रणाली को बदल डालो। आज का बच्चा बस्ता लेकर नहीं, बिस्तरा लेकर आता है, ऐसे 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 लगता है कि जैसे वो माउंटेनियरिंग पे जा रहा हो। तो सिस्टम को चेंज करने की ज़रूरत है। और मैं यही चाहूँगा, हंसते हंसते पढ़ाओ। मेरा ये मानना है कि गुरुकुल सिस्टम को वापस लेकर आओ। ये जो आप यहाँ पर बैठे हैं, ये गुरुकुल सिस्टम है। I wish कि सारे शास्त्री जो, जो शिक्षा के हैं वो सारे सिस्टम को चेंज कर कर गुरुकुल के सिस्टम पर आ जाए, जहाँ गुरु और शिष्य के बीच में तारतम्य होता है। गुरु शिष्य का नाम जानता है, शिष्य उनके पैर पड़ते हैं। आज का बच्चा, माफ करना, टीचर आता है ब्लैक बोर्ड पर लिखता है तो पीछे से चौक मारते हैं, एरोज मारते हैं।
बाहर निकलिए, इज्जत कीजिए, गुरु आपको सिखाएगा और आप लोग सीखिए, देश के शक्तिमान बनिए। मैं आप सभी को पितामह भीष्म की तरफ से वो आशीर्वाद देना चाहूँगा जो अपने प्रिय अनुज अर्जुन को दिया करते थे, विजयी भव पुत्र, विजयी भव। Thank you very very much. क्या सुनना चाहोगे पुत्र? महाभारत या सौगंध? कितने लोगों ने सौगंध देखी थी? चौधरी सारंग कितने लोगों ने देखा था? गंगा। चौधरी सारंग का सर कट सकता है, सोली पर चढ़ सकता है, बारूद में फट सकता है, मगर झुक नहीं सकता। अगली बार आना तो अपने बेटे को साथ लेकर आना, ताकि 20 साल पहले हमने जो प्रतिज्ञा ली है उसे हम पूरी कर सकें। ये पहली फिल्म थी अक्षय कुमार की मेरे साथ, जिसमें मेरे और राखी जी के डायलॉग थे। ये बहुत चली थी गुजरात में, इसके कैसेट्स बिकते हैं, राजस्थान में कई लोग मुझसे मिलते हैं, बोलते हैं आपने तो एंड तक अपना गर्दन नहीं झुकाया। वो एक चौधरी सारंग था। महाभारत डायलॉग्स ही डायलॉग्स भरे पड़े हैं। मैं हमेशा तारीफ करता हूं महाभारत के हर डायलॉग की, डॉक्टर राही साहब की डायलॉग की, आयुष्मान भव से लेकर विजयी भव तक इतने डायलॉग्स हैं उसके अंदर। मैं आपको एक या दो सुना दूंगा, because Swami ji का हमेशा आदेश रहता है कि डायलॉग सुनाए वगैरह हम आपको भेजेंगे नहीं। तो मैं एक तो मैं आपको एक सीरियस नोट से बाहर निकलकर अगर एक जोक सुना दूं आपको मैं, जो मेरे पर जॉनी लीवर ने या पता नहीं, आ, मेरे ख्याल से, आ, जॉनी लीवर ने ही बनाया था, राजू श्रीवास्तव ने बनाया था कि Mukesh Khanna को आयुष्मान भव कहने का बहुत शौक है। जो भी मिलता है आयुष्मान भव, आयुष्मान भव। कोई यहां टच करता है तो बोलता है आयुष्मान भव, कोई यहां टच करता है तो बोलता है आयुष्मान भव। इनके इस, इस आयुष्मान भव की वजह से इनके घर वाले इनसे बहुत परेशान रहते। एक बार इनके घर में एक मुसलमान दोस्त आया, मुसलमान दोस्त, उसको लेकर उन्होंने कहा आयुष्मान करके अंदर आके बिठा दिया। मैंने भी जब पिछली बार शक्तिमान बनाया था तो 10 साल के बाद शक्तिमान फिर से बना था, हमने एक शक्तिमान बनाई थी, हमारा हीरो शक्तिमान, और उसमें मुझे वज़न कम करना था तो मैं जिम्नेशियम गया था, तलवरकर जिम में। बहुत साल पहले मैं गया था जब महाभारत के पहले। तो जहाँ पर मेरी ट्रेनिंग शुरू हुई तो टीचर ने मुझे कहा, सर आप कुछ वो लेंगे पाउडर, सप्लीमेंट पाउडर? मैंने कहा चुप, कोई पाउडर शाउडर नहीं चाहिए मुझे।
जो चीज़ नेचुरली बनती है उसको करो। ये पाउडर में स्टेरॉइड्स होते हैं, ये आपकी बॉडी को छिंग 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 करके बना देते हैं, लेकिन बाद में अगर आप एक्सरसाइज छोड़ो तो आपके साउड इतने साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं। इसीलिए कभी भी कोई भी आदमी, मैं स्वामी जी की भी तरफ से कहूँगा, अपनी तरफ से कहूँगा, अगर आप जिम्नेशियम जाते हो, अगर आप बॉडी बिल्डिंग कर रहे हो, भले छः महीने, मैंने कहा मुझे ये छः महीने में कम करना है, मुझे ये छः दिन में कम नहीं करना है। So don't aim for unnatural things, do it yourself. खाना संभालो अपना, एक्सरसाइज करो, योगा करो। Yoga is the best form of exercise. ओंकार से बड़ा कोई वर्ड नहीं है इस वर्ल्ड में। नासा के लोगों ने तो पता किया है कि सूरज में से भी जो आवाज निकल रही है वो ओ ओंकार करिए आप लोग, आपकी आवाज में खनक आ जाएगी, आपके चेहरे पर रौनक आ जाएगी। मैंने एक शख्स को देखा था, डेढ़ घंटे बैठकर गंगा के किनारे पर बैठकर ओंकार किया करता था, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैंने शुरुआत की, अभी 10 से 15 मिनट हुए हैं, आधा घंटा करूंगा, एक घंटा करूंगा। आप लोग भी ट्राई कीजिए। ओम ओम। आपका पाचन शक्ति इंप्रूव होगी, आपकी श्वसन शक्ति इंप्रूव होगी, आपका दिमाग इंप्रूव होगा। इतना सशक्त वर्ड है ये ओम, क्योंकि जब सृष्टि नहीं बनी थी, जब ब्रह्मांड जब शुरू में कुछ नहीं था, उस वक्त सिर्फ ओंकार का नाद था। ये प्रभु की आवाज है जिसको नाद कहते हैं, जिसको ब्रह्म नाद कहते हैं हम। तो एक्सरसाइज कीजिए, योगा कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, शरीर के अंदर जाने की कोशिश कीजिए। ये गलत बात है कि मेडिटेशन सिर्फ बड़े लोगों की एक्सरसाइज है। कोई भी किसी भी उम्र में अगर बैठ जाए पंद्रह मिनट आंख बंद करके, क्योंकि आंख ऐसी चीज़ है जिससे हम sixty percent of the energy waste करते हैं पूरे दिन में। आप बंद करके अंदर जाइए। आजकल के तो बच्चे भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, भाग रहे हैं। क्यों भाग रहे हैं? क्योंकि सामने वाला भाग रहा है, उनको नहीं मालूम क्यों भाग रहा है, लेकिन वो बोलते हैं ये भाग रहा है, इसको कुछ मिलेगा जो मेरे को नहीं मिलेगा, वो भी भागता है, भागता है, भागता है, भागता है, भागता है। फिर पहुंचते हैं यहां पर तो उसको पूछते किसके लिए तू आया था? बोला मेरे को भी नहीं मालूम मैं क्यों आया था, कुछ नहीं मिलता। इसकी जगह पर आप बैठ जाओ, देखो कि मुझे भागना ज़रूरी है या बैठना ज़रूरी है। आंख बंद करके अंदर जाओ, अंदर शक्ति का अपार खजाना छुपा हुआ है, अंदर आपके भगवान बैठे हैं, अंदर आपकी कुंडलिनी है, अंदर आपकी आत्मा है। मैं एक छोटी सी बात बताऊं, सुबह कोशिश करता हूं बारह बजे तक फ़ोन अटेंड नहीं करता, बारह बजे तक का टाइम मैंने रखा है, मैं, मेरा शरीर, मेरी आत्मा।
I give time to my soul. कौन अपने सोल को देखता है? कोई नहीं देखता। मैं मैं हूँ, बॉडी बिल्डिंग कर लेते हैं, शरीर बनाते हैं, मैं Mukesh Khanna हूँ, मैं Bhishama Pitamah हूँ, मैं Shaktimaan हूँ। नहीं साहब, आप वो आत्मा हैं जो हजारों सालों से, लाखों सालों से जी रही है, आपके अंदर है। कोई उसको देखने की कोशिश नहीं करता। जिस दिन आप उसको देख लोगे, साक्षात्कार कर लोगे, आप पूरे ब्रह्मांड का चक्कर लगा सकते हैं। मैं <clears throat> जोक कंप्लीट कर देता हूं। Mukesh Khanna के परिवार वाले उसके आयुष्मान भव से परेशान है। एक बार उनके घर में मुस्लिम दोस्त आया, Mukesh Khanna ने उसका स्वागत किया, आयुष्मान करके अंदर बिठा दिया, चाय शाय हुई, गप्पे शप्पे हुए और वो चला गया। मुकेश भाई के घर वाले मुकेश पर चढ़ गए। आपको तो मालूम ही नहीं पड़ता, जिसको भी जिसको भी देखो आयुष्मान भव, आयुष्मान भव, आयुष्मान भव कहते हो। मुकेश ने कहा भैया मैंने उसे आयुष्मान भव नहीं कहा। बोला अरे छोड़ो, आपको पता ही नहीं चलता, आपको सुबह चाय के लिए उठाते हैं तो आप बोलते हैं आयुष्मान भव। अरे वो मुस्लिम है, उसको क्या मालूम आयुष्मान भव क्या होता है। मुकेश ने कहा भैया मैंने उसे आयुष्मान भव नहीं कहा, मैंने उसे कहा आओ उस्मान भाई आओ। तो ये आयुष्मान भव का है। पितामह भीष्म धृतराष्ट्र ने विदुर को भवन से बाहर निकाल दिया। निकल जाओ, आप मेरे मंत्री हैं या पांडवों के मंत्री हैं, निकल जाओ हमारे राजमहल से। विदुर को निकाल दिया जाता है और Bhishama Pitamah तम तमाते हुए आते हैं। धृतराष्ट्र, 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 क्या तुमने यह निर्णय ले लिया है कि तुम हस्तिनापुर का विनाश किए बिना नहीं रहोगे? अरे पुत्र, जिस सिंहासन पर बैठे हो उसके नीचे तो आग न लगाओ, यह सिंहासन जल जाएगा, जल जाएगा यह सिंहासन। पर मुझसे भूल क्या हुई है तातश्री? भूल! यदि तुम ये नहीं जानते कि तुमसे क्या भूल हुई है तो तुम राजा बनने के योग्य नहीं हो। वो एक व्यक्ति जो तुम्हारे सामने सर उठाकर सच बोल सकता था, तुमने उसे भी निकाल दिया। अरे मूर्ख, सत्य चाहे कितना ही कड़वा क्यों ना हो, सत्य फिर भी सत्य होता है। सत्य को सुनने, सीखने और स्वीकार करने का साहस कर। भेज किसी को विदुर के पास और बुला भेज। यदि वो नहीं आया तो हस्तिनापुर में फिर कभी सूर्य उदय नहीं होगा। ये राजभवन तुम्हारे समेत अंधकार के गर्त में डूब जाएगा, डूब जाएगा हस्तिनापुर भी, डूब जाएगा pranshla भी। स्वामी जी कहाँ है? एक और, एक और डायलॉग सुनाने की बात कर रहे हैं। शकुनी, दुशासन, दुर्योधन पहुँचते हैं पितामह के पास में। वॉर जब चल रही होती है कि आप हमारे सेनापति हैं या किसी और के सेनापति हैं, तो दुर्योधन कहता है, तो पितामह भड़कते हैं, तो शकुनी कहता है इन, इसका ये तात्पर्य नहीं था तातश्री। तो पितामह कहते हैं कृपया आप मुझे गांधार नरेश, कृपया आप मुझे तातश्री ना कहा कीजिए, ना कहा कीजिए तातश्री।
ये किंतु शब्द हैं जो अपने से बड़ों को पत्थर की भांति घुमाकर मारने के काम में आते हैं। और अभी अभी दुर्योधन ने जो कुछ भी कहा है उसका तात्पर्य वही था जो मैंने समझा है, जो मैंने निकाला है। और पुत्र दुर्योधन, क्या मेरा ये दुर्भाग्य नहीं है कि मैं तुम्हारे पक्ष में लड़ रहा हूं? तुम्हारे? अब जाओ और मुझे इस अपराध बोध के साथ अकेला छोड़ दो। परंतु पितामह, मेरा यही तो दुर्भाग्य है पुत्र दुशासन कि मैं तुम जैसों का पितामह हूं। अगर माता सत्यवती तुम सबों को मेरे पास छोड़कर ना गई होती तो मैं तुम सबको कब का त्याग चुका होता। तुम सबों ने जगह जगह पर बार बार मेरे इन श्वेत केशों का अपमान किया है, परंतु दुर्योधन ये बात समझ लो कि इस अपमान का विष पीकर मैं केवल हस्तिनापुर के लिए जी रहा हूं, केवल हस्तिनापुर के लिए। और अगर मेरे पर भरोसा नहीं है तो बना लो किसी और को अपना प्रधान सेनापति, बना लो स्वामी धर्म बंधु जी को अपना प्रधान सेनापति।